दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। गाइस वीडियो पे फोकस मत करना, आज जो मैं बोलूँगा उस पर ध्यान देना, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियो आज मैं लेके आया हूँ। आज मैं लाया हूँ करियर ऑप्शन आफ्टर बीटेक, मतलब बीटेक के बाद आपको क्या करना है, क्योंकि अभी जॉब मिलना बहुत ज़्यादा टफ हो गया है। काफ़ी Freshers घर पे भी बैठे हैं और जो अभी पास आउट हुए हैं वो भी काफ़ी घर पे बैठे हैं, जॉब नहीं मिल रही है। तो क्या बेस्ट ऑप्शन है, बीटेक ख़त्म होती है जहाँ अभी आपकी होने वाली है, तो आपको क्या करना चाहिए वो सब मैं आज आपको क्लियर करूँगा। बेसिक चीज़ें हैं, सब बताते होंगे कि प्राइवेट जॉब करो या गवर्नमेंट सेक्टर में जाओ, पीएसयू में जाओ या बिजनेस करो या अपर स्टडीज़ करो, ये चीज़ें नॉर्मल हो गई। मतलब मैं आज जो बताऊंगा वो थोड़ा हटके होगा, अलग होगा, क्योंकि क्या है, जब जॉब नहीं मिलती है तो कुछ ऐसा बिजनेस है, जो ऐसे काम है जो आप इजीली कर सकते हो थोड़े से नॉलेज में, थोड़े से पैसों में। तो वो मैं आज बताने वाला हूँ करियर ऑप्शन। ऐसे पहले तो क्या है, देखो अगर जॉब करना है, मतलब प्राइवेट जॉब अगर ढूंढोगे मिल जाएगी, अभी थोड़ी दिक्कत चल रही है, अभी जॉब ईजिली नहीं मिल रही है प्राइवेट सेक्टर में भी, कॉन्ट्रैक्टर में भी, कहीं भी, भी या पीएसयू में, तो वो दिक्कत हो रही है। ये करियर ऑप्शन है बीटेक के बाद कि आप गवर्नमेंट के लिए प्रिपेयर करो, जहाँ कोई जीआरई का एग्ज़ाम दो, जहाँ कुछ भी काफ़ी ऑप्शन है जो आपको पता होंगे प्राइवेट सेक्टर में जहाँ ऐसे गवर्नमेंट सेक्टर में। लेकिन आज जो मैं बताने वाला हूँ वो थोड़ा डिफरेंट है, तो मैं स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि देखो क्या है, 18 से 19 लाख हर साल इंजीनियर निकल रहे हैं, मतलब हर पास आउट हो रहे हैं। तो उसमें से 4 से 5 लाख लोगों की जॉब लग रही है जो टेक्निक इसी फील्ड में, बाकी कुछ जॉब नहीं करते हैं, कुछ क्या है, लेकिन 4 से 5 लाख को जॉब मिल रही है। ये हो गया। अगर एक चीज़ मैं आपको नोट करना जो मैं बोलूँगा अभी, अगर आपको जॉब चाहिए, मतलब जो जिस हिसाब से मैंने कल वीडियो डाला उसमें बताया कि क्या चीज़ें हैं जॉब नहीं मिल रही है, क्या क्या करना चाहिए कि जॉब मिलेगी। तो अगर आपको जॉब चाहिए तो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज गेन होना चाहिए। सबसे फर्स्ट चीज़ यही है, प्रेफरेंस यही है। कॉलेज आपको नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि जो इंडिया की एजुकेशन है उसमें थ्योरी को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जा रही है Civil Engineering में और प्रैक्टिकल को नहीं। तो आपको क्या करना है, प्रैक्टिकल नॉलेज गेन करना है अगर आप डिग्री कर रहे हो, ठीक है। डिग्री नहीं कर रहे हो, कंप्लीट हो गई है तो कोई बात नहीं, उसके लिए मैं बताता हूँ कि आपको क्या ऑप्शन है, करियर ऑप्शन, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक चीज़ कहूँगा जो आपने डायलॉग भी सुना होगा रईस मूवी का कि कोई भी काम छोटा नहीं है और काम से बड़ा कोई धर्म नहीं है। तो यही आज का हमारा है वीडियो। तो सबसे पहला बिजनेस करियर ऑप्शन है आपका कि क्या करना है। देखो जॉब नहीं मिल रही है आपको, अगर ज़्यादा नॉलेज में नहीं है कि मैं इंटरव्यू क्लियर कर नहीं कर पा रहा हूँ या नहीं हो रहे हैं, तो एक काम करना है, आपके वहाँ अवेलेबल होगा स्ट्रक्चर इंजीनियर या कोई आर्किटेक्ट होगा, उससे मिल जाना है, मतलब उसके साथ काम करना शुरू कर दो। सैलरी भले ना मिले, मतलब एक साल तक भी अगर आपको सैलरी नहीं मिलती है, उसके साथ आप जुड़े रहते हो, एक साल तक सीखते हो, तो आपका मैं गारंटी देता हूँ करियर स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि इतनी डिमांड है अभी जो ड्राइंग्स वगैरह होती हैं या स्ट्रक्चर इंजीनियर की या आर्किटेक्ट, जो मतलब एज ए असिस्टेंट उसके साथ अटैच हो जाओ, जो भी वहाँ अवेलेबल है स्ट्रक्चर इंजीनियर या आर्किटेक्ट, उसको बोलो कि मेरे को बस थोड़ा इंटर्नशिप टाइप चाहिए, तो उसके साथ अटैच होके सीखो। एक साल तक आप सीख लोगे अच्छा कि अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, मतलब खुद का ऑफिस खोल लो, उसके बाद आप खुद का काम स्टार्ट करके ये काम कर सकते हो। ये एक बेस्ट ऑप्शन है बीटेक के बाद अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है, मतलब आपने प्राइवेट भी ट्राई कर लिया, गवर्नमेंट सेक्टर भी ट्राई कर लिया, पीएसयू, जीआरई सब एग्जाम दे दिए, कुछ नहीं समझ आ रहा है, आप घर पे फ्री बैठे हो, तो ये ऑप्शन सबसे बेस्ट है कि किसी स्ट्रक्चर इंजीनियर के साथ या आर्किटेक्ट के साथ अटैच हो जाओ, जो भी फर्म आपको अवेलेबल मिलती है वहाँ उसके साथ अटैच होके काम शुरू कर दो। कोई काम छोटा नहीं होता है, मतलब ये नहीं है कि आपने बीटेक किया है फिर भी आपको जॉब नहीं मिल रही है, मैं क्यों उसके साथ रहूँ, ये मत सोचना, सीधा अटैच होके सीखो। ये हो गया फर्स्ट। दूसरा ऑप्शन क्या है, देखो आपको अगर नॉलेज है ऑटोकैड, रिविट या कोई भी सॉफ्टवेयर का नॉलेज है, थोड़ा बहुत नॉलेज है, आप वहाँ पे एरिया में देखो कि कोई इंस्टीट्यूट है भी है, कोई दिक्कत नहीं है, आप छोटी सी इंस्टीट्यूट स्टार्ट करो जिसमें आप ऑटोकैड की कोचिंग दोगे, रिविट की, स्टैड प्रो की, या जो भी आपको आती है। अगर बाई चांस नहीं भी आती है, आप सीख लो, छः महीने में आप सब सीख सीख लोगे, उसके बाद आप अपना इंस्टीट्यूट स्टार्ट कर सकते हो। उसमें भी काफ़ी आपका फ्यूचर बन सकता है और काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ भी है। इसमें कोई मतलब दिक्कत नहीं है कि इंस्टीट्यूट कैसे स्टार्ट करूं, कोई दिक्कत नहीं है। छोटा सा मतलब जो भी ऑफिस वगैरह लो, उसमें तीन चार पीसी होंगे आपके और आप तीन चार पीसी से ही ऑटोकैड सिखाना स्टार्ट कर सकते हो और हर साल आपका इसमें इनकम आती रहेगी और धीरे धीरे ऐसे ही आपको मार्केट का पता चलेगा और इसमें आप ग्रोथ कर सकते हो एज ए कंसल्टेंस या कुछ भी। ये हो गए दो ऑप्शन। थर्ड आता है कि आप एक मतलब ड्राइंग मेकिंग, अभी क्या चल रहा है, मतलब सब लोग जो म्यूनसिपल है या जैसे भी है गांव में भी, तो ड्राइंग पे काम हो रहा है, मतलब सबको ड्राइंग की नीड है और लोगों को इतना नॉलेज नहीं है इसके बारे में। तो अगर आपको थोड़ी बहुत भी ऑटोकैड आती है, आप प्लान भी बना सकते हो, क्योंकि कई जगह पे क्या हो रहा है, पूरी आपको एलिवेशन वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है या स्ट्रक्चर का डिटेल देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ प्लान देना होता है और उसमें ही आपको लोग पाँच से दस हज़ार रुपया मिल जाता है, मैं गारंटी देता हूँ। तो ये बिज़नेस भी आप स्टार्ट कर सकते हो, मतलब एक कंसल्टेंसी खोल लो जिसमें आप ड्राइंग मेकिंग करोगे, एस्टिमेशन भी कर दोगे, ईजी है, और प्लानिंग करके दे दोगे कि आपको ऐसा ऐसा करना है। और ये जॉब भी बेस्ट है अगर आपका करियर स्टार्ट करना है कि अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है। ये जो मैं बता रहा हूँ ये बेसिक मैं आपको यूट्यूब पे गारंटी दे सकता हूँ, कहीं भी नहीं मिलेंगे ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट चीज़ जो आप कर सकते हो वो क्या कर सकते हो, मतलब एक मार्केट स्टार्ट कर सकते हो, मतलब एक फ्रेंचाइज शुरू कर सकते हो मटेरियल की। आ, किसमें, इंजीनियरिंग मटेरियल, मतलब कंस्ट्रक्शन मटेरियल। देखो ऐसे तो आपके एरिया में सब लोग प्रोवाइड करते होंगे कंस्ट्रक्शन मटेरियल, शटरिंग का या जो भी, लेकिन उनको वो नॉलेज नहीं है जो आपको नॉलेज है। आपने बीटेक की या आपको हर चीज़ कंस्ट्रक्शन मटेरियल की नॉलेज है। आपके पास कोई बंदा आएगा लेने को तो आप इजीली उसको समझा सकते हो कि ये मटेरियल मत लो, ये मटेरियल लो, और इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, स्पेसिफिकेशन आप इजीली बता सकते हो, तो आप लोग आपको प्रेफर करेंगे उससे। अगर आप थोड़ा बहुत रेट कम करके प्रोवाइड करोगे, जैसे मटेरियल हो गया, देखो वाटर प्रूफिंग का मटेरियल ईजिली नहीं मिलता है मार्केट में, अगर मिलेगा भी, भी तो वो कोई भी उसको थमा देगा, डॉक्टर फिक्सिड या कोई भी, लेकिन आप उसको प्रॉपर वे से बता सकते हो कि ये यूज़ करो, ये अच्छा होगा और इसमें ये ये चीज़ें हैं। कोई भी सीमेंट होगा, पीपीसी आप यहाँ लगाओ, जहाँ ओपीसी, तो ये चीज़ें सिर्फ आप बता सकते हो क्योंकि आप इंजीनियर हो, बाकी कोई नहीं, और आपका काम अच्छा हो सकता है एज़ कंपेयर टू जो पहले के वहाँ काम कर रहे हैं। तो एक ये भी ऑप्शन है कि आप कंस्ट्रक्शन मटेरियल का डालो, वाटर प्रूफिंग का प्रोडक्ट्स डाल लो, सीमेंट, स्टील वगैरह सब डाल लो और अच्छे से उसको लोगों को बना बना के दे सकते हो। तो ये एक अच्छी चीज़ है, ठीक है। नेक्स्ट जो आप करोगे, अगर आपका करियर मतलब नहीं हो रहा है, अभी नहीं जॉब मिल रही है, तो एक छोटा सा और कंस्ट्रक्शन बिजनेस है, आप सब कॉन्ट्रैक्टर बन जाओ या लेबर कॉन्ट्रैक्टर। ये एक ये भी अच्छी चीज़ है कि अगर आप खुद का काम स्टार्ट करते हो, मतलब एज सब कॉन्ट्रैक्टर ना, इसमें आपको लॉस है कुछ नहीं है, मतलब कोई भी कंस्ट्रक्शन का आ, काम चल रहा है, वहाँ छोटी सी फर्म बना के वहाँ पहुँच जाओ कि मैं ये काम करता हूँ, दो तीन जगह अपना रिज्यूम टाइप डाल दो कि मैं ये ये काम डालता हूँ, कोटेशन डाल दो, इस रेट में मैं कर दूँगा, तो आपको गारंटी काम मिल जाएगा। क्योंकि जो भी बड़ी कंपनीज है, इवन एल एन टी वगैरह भी है, वो भी सब कॉन्ट्रैक्टर ढूंढती है और आपके चांसेस वहाँ भी हो सकते हैं। छोटा सा काम स्टार्ट करोगे, धीरे धीरे आपकी फर्म बड़ी हो जाएगी। ये सब कॉन्ट्रैक्टर कोई भी छोटा काम पकड़ लोगे। दूसरा लेबर कॉन्ट्रैक्टर, आप लेबर प्रोवाइड करो, ये नहीं है कि मतलब मैं बीटेक की है तो मैं क्यों ये चीज़ें करूँ। लेबर कॉन्ट्रैक्टर भी एक अच्छा है, मतलब इसमें भी दिमाग चाहिए और इसमें भी पैसा है, तो आप ये करियर भी स्टार्ट करते सकते हो जब आपकी बीटेक ख़त्म हो जाती है। ये हो गई बेसिक चीज़ें, मतलब बिजनेस या आइडिया जो आपको ऐसे आ, सोचे होंगे लेकिन आप डर रहे होंगे करने को, लेकिन ये अच्छे Career Option है, काफ़ी मेरे फ्रेंड्स वगैरह कर रहे हैं और इसमें आपकी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ है। एक चीज़ और मैं कहूँगा कि क्या बेस्ट Career Option है, जैसे मैंने ये बता दिया बेसिक बिजनेस टाइप, अभी मैं बताता हूँ जो मतलब सब लोग आपको बताते होंगे कि क्या करना चाहिए। पहले मैं बोलता हूँ कि जॉब, प्राइवेट जॉब्स जो रहती हैं, तो प्राइवेट जॉब भी अच्छा है क्योंकि प्राइवेट में आपको पी एस यूज़ वगैरह मिल जाएंगे। जिन लोगों को पी एस यू नहीं पता है तो पी एस यू हुआ क्या, देखो इसमें क्या होता है, 51 शेयर जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्टर गवर्नमेंट के होते हैं और 49 हमारे प्राइवेट, मतलब दोनों कोलैबोरेशन होती है, दोनों प्राइवेट और गवर्नमेंट की, उसे हम पीएसयू बोलते हैं। और अगर आप पीएसयू में लग गए तो मिनिमम आपकी अस्सी हज़ार रुपये से सैलरी स्टार्ट होगी। तो मैं कहूँगा कि बेस्ट करियर ऑप्शन हो सकता है अगर बीटेक के बाद क्या करो, पीएसयू के लिए तैयारी करो या गेट क्लियर करो। गेट क्लियर होगा तो पीएसयू आपको ईजिली ले लेगा। पीएसयू में हो गए कंपनीज, बेल वगैरह हो गई, जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं वो पीएसयू वगैरह में आती हैं। तो ये हो गई एक करियर ऑप्शन। दूसरा है, मैं कहूँगा कि अगर आपको अपर स्टडीज़ करनी है तो जीआरई क्लियर करो। जीआरई करोगे तो फ़ौरन जाके आप अच्छे कॉलेज में एमटेक वगैरह या एमई करोगे तो आपकी अहमियत बढ़ जाएगी मार्केट में। इवन अगर आपने बीटेक कहीं से भी की है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप फ़ौरन से एमटेक या एमई करते हो तो वो भी एक अच्छा ऑप्शन है बीटेक के बाद। और अभी मैं यही मना करूँगा सबको कि प्राइवेट सेक्टर में मत जाओ, क्योंकि वहाँ ना सैलरी है ना कुछ इतना ग्रोथ है। तो इससे बेटर है कि आप गवर्नमेंट प्रिपेयर करो, गवर्नमेंट एग्जाम की एक साल तक अगर नहीं होता है उसके बाद जो मैं पहले चार ऑप्शन बताए वो बेस्ट ऑप्शन है अभी बीटेक के बाद। अगर आपको इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेरी चाहिए, कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप मेरे को कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई करूंगा और जितना हो सके मैं आपकी हेल्प करूंगा इसमें। तो गाइस अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं या पसंद आई है, प्लीज़ लाइक करना वीडियो को और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you guys.